मेरे पच्चों को मां की जिरोत है तुर में जीन से मैं शादी कर ये मेरा आखिरी फेसला को बदल ले सकता है तिसे शादी में आना हो आजाना तिसे नहीं आना I don't give a damn रमन को पढ़ गया है जोरदार थपड शगुन ने मारा है रमन को चांटा अब तक इशिता की अर्थी भी नहीं उठी थी उसकी लाज भी नहीं मिली थी उसका अंतिम संसकार भी नहीं हुआ था नहीं सुखे थे घरवालों की आखों के आसू ये तो हमने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारे परिवार में ऐसा हो जाएगा और खासकर इशिता के साथ अईयर फैमिली और भला परिवार के लिए बहुती सदमे की बात है ये मगर रमन वो तो अपनी तीसरी शादी का ख्वाफ संजोने लगे थे सबके सामने निधी से शादी करने का एलान कर चुके थे इशिता से महबबतें का दावा करने वाले रमन उसे पूरी तरह से भुला कर एक नई जिन्दुगी की शुरुवात करने चले थे अब ऐसे में रमन को थपड तो पढ़ना ही था न तो बस ये जिम्मा उठाया शगुने जिसने रमन को खीच कर तीन चार थपड जर दिये रमन आपकी ऐसी बातों पर यकीन नहीं होता आप तो इशिता से बेन तहां महबबत करते थे और आप दोरों की लफ स्चोरी सबके लिए एक मिसाल थी मगर यू निधी से शादी का एलान करना हम सब को चौका गया है खैर क्या कर सकते हैं? घोर कलियोग है जनाब वैसे जितना हम आपको जानते हैं उससे हम दावे के साथ कह सकते हैं कि इसके पीछे भी जरूर आपकी कोई समझधारी भरी चाल है इशिता को बचाने के लिए और निधी का सच सब के सामने लाने के लिए मुंबई से इसनिहा शर्मा के साथ ABP News Report